हेलो नमस्कार, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार? मेरा नाम साकेत है और आप मेरे वीडियो को इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, मेरे यूट्यूब आईडी पे देख रहे होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक क्या है कि अगर आपने बैंक से, एनबीएफसी कंपनी से अगर पाँच लाख से कम का लोन ले रखा है और ख़ास करके सेंट्रलाइज बैंक से, तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पे कोई भी लीगल चार्जेस नहीं लगने जा रहे हैं, आप पे कोई भी ऐसा चीज़ नहीं होगा कि आपको कभी पुलिस पकड़ के लेके चली जाएगी। देखिए, जब से हम यूट्यूब जर्नी पे आए हैं, मैं लोगों के साथ में शेयर करते हैं, उनसे रियल एक्सपीरियंस को शेयर करते हैं, तो लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं कि सर आप बहुत ही आसान भाषाएँ बोलते हैं। लोगों का एक सवाल होता है कि सर आप कैसे बोल सकते हो कि अगर कोई पाँच लाख का लोन है तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि बैंक तो बोलते हैं ना कि अगर आप पैसे नहीं दोगे तो हम आपको जेल पहुंचा देंगे। सबसे पहले हम अपने बारे में थोड़ा सा बता दें। देखिए, मैं बैंक के उस रिलेशंस, उस डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ हूँ जहाँ से मैं आपको बताता हूँ, जहाँ से लीगल नोटिस इशू होता है, जहाँ से आपके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, कब आपको डराना चाहिए, कब आपको परेशान करना चाहिए, ये सारी बातें मुझे पता होती है। कब आपको नोटिस सर्व किया जाता है, कब नहीं किया जाता, बेसिकली बिहाइंड द सीन क्या चल रहा होता है। अब इसी में पाँच लाख का एक मैटर आया। मेरे एक सब्सक्राइबर थे, वो जब मुझसे बात कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा डर गए थे। डर इन द सेंस इतना हद तक वो डर गए थे कि वो लिटरली बात करते करते रोने लग गए थे। रीज़न क्या था कि उनके मन में कहीं ना कहीं डर था कि अगर वो रीपेमेंट नहीं कर पाएंगे तो जिस तरह से Recovery Agent बात करते हैं, आपको पता ही है Recovery Agent अच्छे से तो बात करते नहीं है, गाली गलौज कर रहे थे, उन्हें डरा धमका रहे थे कि आप पैसे नहीं दोगे तो आपके परिवार वालों के साथ ये करेंगे, आपके सारे परिवार को बता देंगे, सब कुछ बहुत सारी चीज़ें हो रही थी। देखिए, बेसिकली क्या होता है कि एक आम व्यक्ति, खास करके मिडिल क्लास का जो व्यक्ति है, वो इस बात से बहुत ज़्यादा डरता है कि अगर उसके परिवार में, समाज में बात पता चल जाएगी तो उनके साथ बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। मैं सबसे पहले एक बात बताता हूँ, अगर आप लोन रीपेमेंट नहीं कर रहे हो तो सबसे पहला काम कीजिए, आप मेंटली थोड़ा सा शांत हो जाइए, क्योंकि देखिए आप पैनिक करोगे, आप परेशान होगे तो आप डिसीजन नहीं ले पाओगे। सबसे पहला ज़रूरी है कि आप खुद को शांत कीजिए ताकि हम जो आपको समझाने जा रहे हैं उसको समझिए। देखिए, जब भी कोई भी लोन पाँच लाख से कम का होता है और ख़ास करके अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड होता है, देखिए बैंक ऐसे लोन में एक ही चीज़ कर पाती है कि आपको डरा सकती है। अब मान लीजिए कोई बैंक आपको ये बोलता है कि आप जो पैसे लिए हो लोन का, अगर आप रीपेमेंट नहीं कर पाओगे हम क्या कर लेंगे, मेरे हाथों में कुछ भी नहीं है। अब हमको ये बताइए कि कितने व्यक्ति ऐसे हैं जो डरेंगे? फिर तो हर कोई बोलेगा ना। देखिए आज के डेट में हर के पास परेशानी है, कोई लोन लेता है इसलिए कि परेशानी है। और जब उसको ये पता चल जाए कि जो लोन हम नहीं ले रहे हैं उसको हमको रीपेमेंट नहीं करना है क्योंकि बैंक कुछ नहीं कर पाएगा, वैसे में क्या कोई व्यक्ति डरेगा? नहीं डरेगा। तो इसीलिए इस डर को मेंटेन करने के लिए, एक साइकोलॉजिकल प्रेशर बनाने के लिए सेक्शन 138, 25 ए आर्बिट्रेशन जैसे प्रोसेस है।
अब बेसिकली कोई भी प्रोसेस ये नहीं है जहाँ पे वो अलाउ करता है कि कस्टमर को परेशान करना है। देखिए, कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको समझना ज़रूरी है। पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ जिसके मन में डर है कि आखिर प्रोसेस ही काम कैसे करता है। मान लीजिए आपने पर्सनल लोन लिया है, पाँच लाख का पर्सनल लोन है, इसमें कोई भी लीगल राइट्स क्या है बैंकों के पास। अब हम बात कर रहे हैं क्या क्या कर सकता है। जब कर सकता है तो उसका उपाय भी होगा ना कुछ, क्योंकि ऐसा पॉसिबल थोड़ी होगा कि मान लीजिए सौ लोग हैं तो हम सौ पे केस कर दें, नहीं है। पहले समझिए क्या क्या होता है। अगर आप कोई पर्सनल लोन लेते हैं, मान लीजिए आपने कुछ दिन पेमेंट किया, एक महीना किया, दो महीना किया, दस महीना किया, पेमेंट नहीं हो पा रहा है हमसे, तो बैंक सबसे पहले ये ट्राई करता है कि रिकवरी प्रोसेस टाइट कर देता है। अब Recovery Agent कौन होते हैं? देखिए, दो तरह के Recovery Agent होते हैं। पहला एक D R A certified recovery agent होता है, जो प्रॉपर ट्रेनिंग के साथ आते हैं, उनको एग्जामिनेशन किया जाता है, उसे ट्रेनिंग दिया जाता है, वो बहुत सारे बैंक गाइडलाइन के अंतर्गत बात करता है। और दूसरे Recovery Agent होते हैं जो हायर एंड फायर पे साइन किए जाते हैं, मतलब आओ इंटरव्यू दो, आपको रखा जाएगा, आपका काम ही लिस्ट मिलता है, जाओ उसे गाली गलौज जो भी करना है पैसे लेके आओ। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डर जाते हैं, उन्हें पैसे दे देते हैं, किधर से उधार से लेके कुछ भी करके दे दिया उन्हें पैसे। कुछ लोग उनसे पूछते हैं, जब आप सवाल करोगे ना उनके पास कोई जवाब नहीं होता तो थेथरोलॉजी करता है, आपको देना पड़ेगा, हम ये करेंगे वो करेंगे। एक लीगल ऑफेंस, उसका नौकरी खत्म, वो बैंक भी बचाने नहीं आएगा, कोई बैंक नहीं आता है बचाने। अब देखिए बिहाइंड the scene चल क्या रहता है। अब यहाँ पे एजेंसीज को, बैंक को पता है कि हम पैसे नहीं मांग सकते, तो डरा के मांगा जाए। अब जो बैंक एनबीएफसी कंपनी आपको बोल रहा होता है ना कि इस पर हम केस कर देंगे, मेरे वकील से बात करो, देखिए हर बैंक के पास एक फॉर्मेट है, हर बैंक के पास एक लॉयर है जो रिटायर्ड है, उसको पैसे दे के आपसे नोटिस भिजवाया जा रहा है। और कॉल पे तो खुद उसके स्टाफ कभी मैनेजर बनते, कभी पुलिस बनते, कभी एडवोकेट बनते। सच्चाई ये है। अब पाँच लाख का जो लोन है, अब इसमें जब नोटिफिकेशन जाता है, नोट आता है, तो बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि ऐसा ऐसा चीज़ हो रहा है। अब इसमें लोग डर के मारे क्या करते हैं कि गलत कदम उठाते हैं। नहीं उठाना है, पैसे नहीं है, साफ तो देखिए, अगर आप झूठ नहीं बोल रहे हो तो बैंक क्या कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि ये प्रोसीजर कर कौन रहा है? बैंक के स्टाफ, एजेंसी। एजेंसी क्यों कर रहा है? क्यों अपनी कमीशन के लिए कर रहा है? बैंक ने उसे लोन बेच दिया है, तेरा सर का दर्द है। बैंक एजेंसी को इस तरह से ट्रीट करता है कि हमने तुम्हें लोन का टारगेट दिया, तुम कैसे लाओ। अब बैंक उसमें कुछ इंटरटेन नहीं कर रहा, बैंक केस ही नहीं कर रहा। अब पाँच लाख के नीचे बैंक इंटरटेन क्यों नहीं करता, अब इसको समझिए। ये समझ जाओगे ना तो आपको जो डर लगा है ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। एक देखिए, आप कोई भी केस को मेंटेन करोगे तो इस बात को मान के चलिए दो तीन साल लगते हैं। अब दो तीन साल अगर पाँच लाख के लोन में अगर हम सेटलमेंट करने जाए तो पाँच लाख का लोन सेटल होगा दो से ढाई लाख में, बहुत ज़्यादा चांसेस है एक लाख पचहत्तर हज़ार में भी सेटल हो जाएगा। मतलब कितना में बैंक को कितना मिलेगा पाँच लाख के लोन में अगर सेटलमेंट हो रहा है तो एक लाख पचहत्तर हज़ार।
अब इस एक लाख पचहत्तर हज़ार को रिकवर करने में बैंक को कितना समय लगेगा और लीगल ऑफेंस की तरफ से जाएगा तो अगर वो एक लाख पचहत्तर हज़ार को रिकवर करने के लिए जा रहा है तो सबसे पहले वो वन थर्टी एट का केस करेगा। वन थर्टी एट का केस करेगा, जाके कस्टमर बेल ले लेगा, उसके बाद आपके साथ गिड़गिड़ाएगा, ये ट्रायल डेट पे डेट, डेट पे डेट, डेट पे डेट लगेगा। अब बैंक इतना मेंटेन नहीं कर सकता, तो जैसे ही केस होता है वो सेटलमेंट के लिए ऑफर करता है लोक अदालत में। अगर ये डेट पे डेट का चक्कर चलते रहा ना तो बैंक को उस केस में रिकवरी करने में एक से दो लाख का खर्च है। मान लीजिए एक लाख का खर्च है, तो वो एक लाख खर्च करके पचहत्तर हज़ार रिकवर करेगा, उससे अच्छा तो वो एक लाख आप ही को डिस्काउंट दे दे। समझ रहे हैं ना बात? तो कभी भी जो केस वगैरह किया जाता है वो बड़े लोन पे किया जाता है। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे दस लाख का लोन है, अगर दस लाख के लोन पे हम दो लाख रुपए खर्च कर रहे हैं, अगर टाइम खर्च कर रहे हैं एक साल दो साल, तो अप्रॉक्स कुछ अमाउंट तो रिसीव होगा ना मेरे पास। अगर हम पाँच लाख से नीचे के लोन पे इस तरह का चीज़ करते हैं तो हमें कुछ रिसीव नहीं होता। और ऊपर से मान लीजिए अब इस पर हम कुछ कर नहीं सकते क्योंकि आज के डेट में सेक्शन वन थर्टी में बेल मिल जाता है। अब मान लीजिए अब एक बैंक गया, उसने आपसे एक साल पूरा इधर उधर कोर्ट का चक्कर लगाया, फिर उसको आना घूम के लोक अदालत में ही है, और आप लोक अदालत जाते हो और लोक अदालत में समझौता कर लेते हो। तो बैंक इतना खर्चा करने के बाद भी जब उसे एक लाख पचहत्तर हज़ार या डेढ़ लाख रुपए लेना है तो वो क्यों करेगा? तो सबसे पहला एक बात समझिए, अगर कोई भी Recovery Agent या कोई भी बैंक मैनेजर या कोई एडवोकेट अगर आपको बोल रहा है ना आपके साथ ये हो जाएगा, तो बोलिए कीजिए। क्योंकि एक बात समझिए, हमारे देश में लोन लेकर रीपेमेंट नहीं करने से जेल नहीं होता, क्योंकि लोन का रीपेमेंट ना करना ही कोई क्राइम में कंसिडर नहीं होता। जिस दिन ये पब्लिक ये बात समझ जाएगी, जिस दिन पब्लिक को ये चीज़ समझ में आएगा कि ये बैंक जो है आज के डेट में मैनिपुलेशन का एक धंधा चला रहा है, उस दिन कोई भी व्यक्ति डरना बंद कर देगा। जिस दिन आप डरना बंद कर दोगे ना, उस दिन Recovery Agent के काम ही ख़त्म हो जाते हैं। तो सबसे पहला एक चीज़ समझिए, अगर आपका लोन पाँच लाख से कम है तो आप एक काम कर सकते हो, इग्नोर कीजिए उस चीज़ को, पैसे नहीं है, आप कमाने पे फोकस कीजिए, आप इकट्ठा करो, आप अप्रॉक्स माइंड में इतना रख लो कि एक से डेढ़ लाख मुझे जमा करना है और छः महीने के बाद सेटलमेंट कराना है, वो लोन ख़त्म हो जाना है। उस लोन में डरने के बजाय छः महीने इन्वेस्ट कीजिए काम में। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल जवाब हो तो कमेंट कीजिएगा, पर्सनली बात करना चाहते हो स्क्रीन पर नंबर है, आप बात कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।